साहस, सरोकार।
नमस्कार, प्राइम टीवी में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। शुरुआत करते हैं खबरों की। उत्तर प्रदेश के नवनिर्वाचित विधान परिषद सदस्यों का शपथ ग्रहण समारोह छब्बीस अप्रैल को शाम चार बजे तिलक हॉल नवीन भवन में होगा। विधान परिषद सभासदी सभापति कुंवर मानवेंद्र सिंह नवनिर्वाचित सदस्यों को शपथ दिलाएंगे। शपथ ग्रहण समारोह में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य, ब्रजेश पाठक भी शामिल होंगे। नवनिर्वाचित विधान परिषद सदस्यों के शपथ ग्रहण समारोह में यूपी सरकार के मंत्री भी मौजूद रहेंगे। विधानसभा अध्यक्ष सतीश महाना भी इस कार्यक्रम में शामिल रहेंगे। साथ ही स्थानीय प्राधिकारी निर्वाचन क्षेत्र से चुने एम एल सी का शपथ ग्रहण होगा। आज आज नवनिर्वाचित एम एल सी शपथ ग्रहण समारोह लेंगे, जिसके लिए तैयारियां भी पूरी हो चुकी हैं और तैयारियों के साथ साथ आज रूट भी बदले जाएंगे, क्योंकि आज जो कार्यक्रम होना है भव्य होना है। सी एम, डिप्टी सी एम इसमें सब मौजूद रहेंगे। नवनिर्वाचित एम एल सी भी मौजूद रहेंगे, डिप्टी सी एम दोनों मौजूद रहेंगे और इस कार्यक्रम को भव्य भी बनाया गया है। विधान परिषद सदस्यों का शपथ ग्रहण समारोह आज शाम चार बजे तिलक हॉल नवीन भवन में होगा। विधान परिषद सभापति कुंवर मानवेंद्र सिंह नवनिर्वाचित सदस्यों को शपथ दिलाएंगे। शपथ ग्रहण समारोह में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य, ब्रजेश पाठक शामिल होंगे। नवनिर्वाचित विधान परिषद सदस्यों के शपथ ग्रहण समारोह में यूपी सरकार के मंत्री भी मौजूद रहेंगे। विधानसभा अध्यक्ष सतीश महाना भी शामिल होंगे। स्थानीय प्राधिकारी निर्वाचन क्षेत्र से चुने गए एम एल सी भी शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होंगे और शपथ ग्रहण करेंगे। साथ ही रूट भी आज डाइवर्ट किया जाएगा विधानसभा के पास का। कई वी वी I P आज इस कार्यक्रम में शामिल होने वाले हैं, जिसकी वजह से रूट भी डाइवर्ट रहेगा। और इस खबर पर हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता अजहर जुड़ चुके हैं। अजहर, कार्यक्रम की क्या कुछ जानकारी है, कौन कौन इस महत्वपूर्ण कार्यक्रम में शामिल होने वाला है?
बिल्कुल, आपको बता दें जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी को विधानसभा चुनाव के बाद विधान परिषद चुनाव में एक प्रचंड जीत हासिल हुई है। और अब लगभग बात बता दूं जिस तरीके से छत्तीस सीटों पर ये चुनाव हुआ था और उसमें नौ जो निर्विरोध सीटें थी उसमें तो भारतीय जनता पार्टी पहले से ही जीत हासिल कर चुकी थी और सत्ताईस सीटों में लगभग चौबीस सीटें भारतीय जनता पार्टी के खाते में पहुंची थी।
जी
और अब लगभग बात की जाए तो उत्तर प्रदेश विधान परिषद के उच्च सदन में अब भारतीय जनता पार्टी की लगभग सड़सठ सीटें हो गई, जो कि बहुमत से भी ज्यादा है। और वहीं आपको बता दें आज उन तमाम जो नवनिर्वाचित विधान परिषद के सदस्य हैं आज उनका शपथ ग्रहण समारोह होना है और इसको लेकर आज लगभग चार बजे ये समारोह होगा और तमाम जो भारतीय जनता पार्टी के नेता हैं वो मौजूद रहेंगे, चाहे वो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हों, चाहे उप मुख्यमंत्री
जी
ब्रजेश पाठक हो या तो केशव प्रसाद मौर्य हो, इसके साथ साथ तभी कई ऐसे नेता मंत्री हैं जो आज इस शपथ ग्रहण में शामिल होंगे। और लगभग चार बजे ये कार्यक्रम शुरू होगा। तिलक भवन के नवीन बिल्डिंग में ये कार्यक्रम होगा और इसको लेकर इसको भव्य बनाने के लिए तमाम जो भारतीय जनता पार्टी के नेता हैं।
जी, सुरक्षा व्यवस्था की बात करी जाए अजहर, तो क्या कुछ सुरक्षा व्यवस्था के इंतजाम देखने को मिलेंगे?
बिल्कुल आपको बता दें जिस तरीके से मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी शामिल होंगे, उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य और ब्रजेश पाठक भी शामिल होंगे, तो इसके बाद जो सुरक्षा व्यवस्था के इंतजाम है वो पुख्ता किए गए हैं। वहीं विधानसभा के बाहर का जो रूट डाइवर्जन है वो भी किया गया है, क्योंकि तमाम जो मंत्री हैं वो वहां पर मौजूद रहेंगे। इसको लेकर विधानसभा से लगभग एक किलोमीटर के रेडियस का जो रूट डाइवर्जन है वो किया गया और इसको लेकर तमाम जो सुरक्षा व्यवस्था के इंतजाम है वो फिलहाल पूरे कर लिए गए हैं। जी।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता अजहर जुड़े थे लखनऊ से। तो आज नवनिर्वाचित एम एल सी शपथ लेंगे और इस शपथ ग्रहण समारोह को देखते हुए, इसमें जब कई वी वी I P शामिल होने वाले हैं, इसको देखते हुए आज सुरक्षा के कड़े इंतजाम है और सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए रूट भी डाइवर्ट होगा और कई यू पी सरकार के कई मंत्री भी इस कार्यक्रम में शामिल होंगे। भारत मौसम विज्ञान विभाग I am D ने देश के कई राज्यों के लिए भीषण गर्मी और लू का अलर्ट जारी किया है, जिसमें यू पी के लिए छब्बीस अप्रैल और सत्ताईस और साथ ही अट्ठाईस अप्रैल को लू की चेतावनी जारी की गई है। और जैसे जैसे गर्मी बढ़ती जा रही है, प्रदेश में बिजली संकट भी गहराता जा रहा है। तकनीकी गड़बड़ियों और कोयले की कमी से तापीय इकाइयों के बंद होने से भी समस्या बढ़ रही है। सार्वजनिक और निजी क्षेत्र के ताप बिजली घरों से पूरी क्षमता से उत्पादन न होने से बिजली की कमी बनी हुई है। तो एक तरफ भीषण गर्मी का प्रकोप है, तो वहीं दूसरी तरफ बिजली संकट भी गहराता जा रहा है। बिजली संकट, कोयले की कमी और लगातार मौसम विभाग द्वारा दी जा रही चेतावनी को देखा जाए तो लगातार आम जनता परेशान हो रही है गर्मी से। तापमान के कम होने के कोई आसार नजर नहीं आ रहे हैं, बल्कि लू चलने का आसार जताया गया है। तो भीषण गर्मी हो रही है। और अगर बात करी जाए बिजली के उत्पादन की, तो कई इकाइयां कोयले की कमी की वजह से बंद हो गई हैं और जो उत्पादन जिन इकाइयों पे हो रहा है तो वहां पे भी कम हो रहा है, जिसकी वजह से बिजली संकट बना हुआ है। यू पी में चढ़ते पारे से परेशानियां बढ़ गई हैं, गर्मी ने हाल बेहाल कर दिया है। एक तरफ जहां गर्मी भीषण है तो वहीं बत्ती गुल होने की वजह से भी लोगों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है।
आए दिन आग लगने की खबरें, शॉर्ट सर्किट जैसी खबरें भी सामने आ रही हैं। भारत मौसम विज्ञान विभाग ने I am D ने देश के कई राज्यों के लिए भीषण गर्मी और लू का अलर्ट भी जारी किया है, जिसमें यू पी का नाम भी शामिल है। आपको बता दें कि छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस अप्रैल को लू की चेतावनी जारी की गई है I am D की तरफ से। जैसे जैसे गर्मी बढ़ती जाएगी, प्रदेश में बिजली का संकट भी गहराता जा रहा है। तकनीकी गड़बड़ियों और कोयले की कमी से तापीय इकाइयां बंद हो रही हैं और समस्या भी बढ़ती जा रही है। सार्वजनिक और निजी क्षेत्र के ताप बिजली घरों से पूरी क्षमता से उत्पादन न होने से बिजली की कमी भी बनी हुई है। अगर तापमान की बात करें तो तापमान जून जुलाई वाली गर्मी का एहसास दिला रहा है। हालांकि अप्रैल खत्म हो चुका है, खत्म होने की कगार पर है और ऐसे में जिस तरह से भीषण गर्मी का प्रकोप देखने को मिल रहा है, लोग काफी परेशान भी नजर आ रहे हैं। हालांकि लोग जिनको घर से बाहर निकलना जरूरी है वो इसके बावजूद भी घर से बाहर निकल रहे हैं, लेकिन जो लोग घर पे हैं या फिर जो बच्चे पढ़ाई करते हैं लगातार परेशानियों का सामना कर रहे हैं। और इस खबर में हमारे साथ दो संवाददाता जुड़ चुके हैं। गोरखपुर से हिमांशु जुड़ चुके हैं और लखनऊ से अजहर जुड़ चुके हैं। अजहर, अगर लखनऊ के तापमान की बात करी जाए तो आज कितना तापमान दर्ज किया जा रहा है? लगातार गर्मी बढ़ रही है।
बिल्कुल शिखा, आपको बताना चाहेंगे जिस तरीके से I am D ने एक चेतावनी जारी की है आने वाले तीन दिनों के लिए छब्बीस, सत्ताईस और अट्ठाईस की अगर बात की जाए तो इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने साफ तौर से ये कहा है कि आने वाले तीन दिनों में तापमान में लगातार बढ़ोतरी देखने को मिलेगी और लू भी काफी ज्यादा चलने की संभावना है। और ऐसे में अगर राजधानी लखनऊ की बात की जाए तो लगभग छब्बीस तारीख का जो अधिकतम तापमान है वो इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट के की अगर माने तो लगभग छियालीस डिग्री आज तापमान पहुंचने की संभावना जताई जा रही है और आने वाले दो दिनों में भी मौसम इसी तरह से बरकरार रहेगा। जिसके बाद इसका असर क्या देखने को मिल रहा है, जिस तरीके से गर्मी लगातार बढ़ती जा रही है तो कहीं ना कहीं रोडों पे काफी सन्नाटा देखने को मिल रहा है। और जिस तरीके से आगामी त्योहार है और त्योहारों के बीच में जिस तरह से लोग बाहर निकलते थे और खरीदारी करने के लिए निकलते थे और बाजारों में पहुंचते थे तो कहीं ना कहीं इसको लेकर काफी कमी देखने को मिल रही है। जिसके बाद जो शाम का समय है उस वक्त लोग निकल रहे हैं, लेकिन फिर भी शाम का भी जो तापमान है वो भी अधिकतम से कहीं ना कहीं ज्यादा है। और जिस तरीके से ये लू और गर्मी का प्रकोप लगातार बढ़ता जा रहा है, जिस तरीके से मौसम जून और जुलाई, मई जून और जुलाई में मौसम जैसा रहता था वो अप्रैल में देखने को मिल रहा है।
जी
इसकी खास तौर पर वजह है मौसम वैज्ञानिकों की अगर माने तो जिस तरीके से जलवायु में परिवर्तन हो रहा है उसकी वजह से ये जो गर्मी का प्रकोप है वो लगातार बढ़ता जा रहा है, जिसका सीधा असर बिजली कटौती पर देखने को मिल रहा है और जिस तरीके से जो फीडर हैं वो बार-बार कट हो जाते हैं और इलाकों में बिजली गुल हो जाती है। और इसके अलावा जिस तरीके से कोयले में कमी देखने को मिल रही है, जिसके बाद कई इकाइयां जो हैं वो बंद हो गई हैं और उसके बाद जिस तरीके से लोग काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है और बिजली संकट से भी लोग, गर्मी के अलावा बिजली संकट से भी लोग जूझ रहे हैं।
जी
जी
जी हिमांशु, बात करी जाए गोरखपुर की तो वहां पे कितने घंटे बिजली गुल रहती है और तापमान कितना देखने को मिल रहा है?
गर्मी का मौसम है, इसमें गर्म बहुत ज्यादा चल रहा है, बयालीस डिग्री के आसपास टेम्परेचर चलता है और ये आने वाले दिनों में बढ़ती जाएगी गर्मी। ऐसे में रोशनी जो है अक्सर हो जा रही है और इसके लिए जो है सी एम योगी आदित्यनाथ ने पावर कॉर्पोरेशन का जो है एक मीटिंग बुलाया, उनको सीधे बोला कि प्रबंधक इसके लिए जिम्मेदार होंगे, उनको अपनी जिम्मेदारी तय करनी होगी, किसी भी हालत में कि मानकों के अनुरूप रूटीन से बिजली मिलनी चाहिए और पूरी तरह से बिजली मिलनी चाहिए। हमको ये नहीं है कि बिजली कटौती की जाए और गांव हो या शहर, उनको बराबर बिजली मिलनी चाहिए, जो कि हमारी रूटीन बनी हुई है। इसके बावजूद जो बिजली कटौती हो रही है उसके लिए योगी आदित्यनाथ ने साफ साफ स्पष्ट शब्दों में प्रबंधक को, जो पावर कॉर्पोरेशन प्रबंधक है उसको बोला है, उसको मीटिंग करके बोली है। और इसके साथ ही आपको बता दें कि बिजली कटौती हर समय हो जा रही है, कहीं ना कहीं बता दें गोरखपुर सिटी सी एम सिटी है, इसके बावजूद यहाँ पे सभी तमाम एरियो में जो है आप बता दें मोहल्ले वाइज रोस्टिंग होती जाती है, एक घंटे की, डेढ़ घंटे की, और ऐसे अलग अलग तरह से जो है कुल मिला के तीन से चार घंटे की मीटिंग कटौती हो जा रही है बिजली की। इसको जो है खुद सी एम योगी आदित्यनाथ ने भी संज्ञान में लिया है अपने और पूरी तरह से इसके लिए पावर कॉर्पोरेशन को भी चेताया है।
जी जी अजहर, लखनऊ में कितने घंटे बिजली गुल रह रही है? अलग अलग इलाकों से बिजली जाने की खबरें सामने आ रही हैं, तो लखनऊ का क्या हाल है?
शिखा, जिस तरीके से लखनऊ के अगर अलग-अलग इलाकों की बात करी जाए तो जो रोस्टिंग टाइमिंग है वो कहीं ना कहीं अगर चौबीस घंटे में बात की जाए तो लगभग पाँच से छह घंटा बिजली गुल होती नजर आ रही है। और इस, इसकी एक टेक्निकल वजह हम आपको बताना चाहेंगे, जैसे जैसे गर्मी ज्यादा बढ़ती जाती है तो कहीं ना कहीं जो लोड है वो भी ज्यादा बढ़ता जाता है, जिससे जो तमाम बिजली विभाग जो इकाइयां हैं उसमें जो फीडर लगे होते हैं उनकी गर्म होने की वजह से वो अपने आप ही ट्रिप हो जाता है। इसकी खास वजह ये भी है जो बिजली कटौती हो रही है, क्योंकि जैसे ही गर्मी ज्यादा बढ़ती है और जितना ही लोड ज्यादा बढ़ता है तो ज्यादा लोड होने के कारण जो बिजली विभाग की इकाइयों में जो फीडर्स हैं वो अपने आप कट हो जाते हैं और बत्ती चली जाती है और उसके बाद लगभग एक से डेढ़ घंटे के बाद फिर वो फीडर चालू होते हैं। तो इसकी ये भी एक खास वजह है, क्योंकि जिस तरीके से गर्मी लगातार बढ़ती जा रही है तो कहीं ना कहीं इसका सीधा असर बिजली संकट पे भी देखने को मिल रहा है। और इसकी, इसकी इसी के अलावा जो बिजली विभाग के कर्मचारी हैं उन्हें बिजली कटौती करने पर मजबूर कर रहे हैं। जी
जी हिमांशु, कोयला संकट भी देखने को मिल रहा है, कई कई अब बंद हो चुकी हैं, कुछ पे उत्पादन कम हो रहा है, क्या इसका भी असर है जिसकी वजह से कहीं ना कहीं बिजली की कटौती देखने को मिल रही है, क्योंकि चौबीस घंटे बिजली देने की बात कही गई थी?
का कोयला जो है उसकी कमी होने से प्रबंधन के जाहिर सी बात है कि बिजली उत्पादन उसी पे होता है, तो ऐसे में काफी खासा असर पड़ता है क्योंकि गर्मी का मौसम है और तेज धूप। इस समय आपको बता दें अप्रैल का अंतिम दौर चल रहा है, लेकिन इसके बावजूद जो है जून जुलाई की जो गर्मी होती है वो जून की मई जून की गर्मी जो होती है वो महसूस हो रही है और इतना तपन है कि इसकी वजह से फीडर जो है अपने आप बैठ जाता है और कोयले की जो है कमी जाहिर सी बात है कि उसकी वजह से लोड पड़ रहा है। इसके लिए खुद सी एम ने मीटिंग करके बोला भी है कि बिजली जो है और उत्पाद को मंगाया जाए और केंद्र सरकार से भी इसकी बात चल रही है कि ज्यादा से ज्यादा बिजली की सप्लाई की जाए, जिससे केंद्र से भी बिजली लेकर के जनता को दी जा सकती है, हर जिले में दी जा सकती है, क्योंकि जाहिर सी बात है कि कोयले की कमी के कारण जो है खासा असर पड़ता है बिजली सप्लाई पे।
जी जी अजहर, बच्चों की पढ़ाई पे इस गर्मी और बिजली जाने का कितना असर पड़ रहा है?
टाइमिंग की बात की जाए तो अ, सरकारी आदेश आने के बाद उसकी उस टाइमिंग को आठ से लेकर अ, म-, दस से ग्यारह बजे तक की कर दी गई थी, जो अ, क्लास फिफ्थ से नीचे क्लासेस वाले जो बच्चे हैं, तो इसको लेकर जब बच्चे सुबह निकलते हैं, क्योंकि गर्मी देखिए सुबह लगभग पाँच साढ़े पाँच बजे ही सूरज जो है वो निकल आता है और धीरे-धीरे पारा चढ़ने लगता है, छह से सात बजे लगभग फिर गर्मी का माहौल बनने लगता है। और ऐसे में जब बच्चे स्कूल के लिए जाते हैं तो कहीं ना कहीं जो छोटे बच्चे हैं उन्हें काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। और इसके अलावा अगर बात की जाए बिजली संकट की वजह से, तो कहीं ना कहीं बच्चों की पढ़ाई पे इसका असर जरूर देखने को मिल रहा है।
जी
फिलहाल मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने इसको लेकर आदेश जारी किया है कि कहीं भी उत्तर प्रदेश के किसी भी इलाके में बिजली की कमी ना हो और पूरी तरह से जो बिजली है वो दी जाए। तो फिलहाल इसका सीधा असर जो गर्मी लगातार बढ़ती जा रही है, क्योंकि जिस तरीके से देखा जाता है लगभग दस मई तक के जो समर वेकेशन है वो हो जाते हैं, लेकिन अब की गर्मी जो पहले से ही ज्यादा स्टार्ट हो गई और इसको लेकर जो स्कूल प्रशासन है वो कहीं ना कहीं अब आने वाले दिनों में, क्योंकि लगभग दस तारीख तक के मई के महीने समर वेकेशन स्टार्ट हो जाते थे, लेकिन अब की गर्मी जो पहले से ही शुरू हो गई, तो हो सकता है जो स्कूल प्रशासन है उन्हें ये फैसला पहले ही जल्द ही ले लेना चाहिए तो और समर वेकेशन पहले से ही स्टार्ट कर देने चाहिए।
जी बिल्कुल जी बिल्कुल जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, तमाम जानकारी के लिए।
जी।
गोरखपुर से हमारे साथ हिमांशु और लखनऊ से संवाददाता अजहर जुड़े थे इस खबर पे। तो पढ़ाई पे भी सीधा असर पड़ रहा है कहीं ना कहीं। इस बार ऐसा भी माना जा रहा है कि समर वेकेशन जल्दी हो सकते हैं और जिस तरह से गर्मी अपना प्रकोप दिखा रही है, सभी इस गर्मी से अब परेशान होते नजर आ रहे हैं। तो प्रचंड गर्मी देखने को मिल रही है और इस गर्मी का प्रकोप की वजह से बिजली संकट भी देखने को मिल रहा है। जिस तरह से बत्ती गुल हो जाती है ट्रिप गिरने की वजह से, तो ये भी एक वजह है, लेकिन लगातार बिजली संकट गहराता ही जा रहा है।
तो बिजली संकट अलग अलग जगह पे देखने को मिल रहा है और कई राज्यों में भी मौसम विभाग ने गर्मी का अलर्ट जारी किया है। यूपी भी इसी श्रेणी में आता है। यूपी में भी गर्मी और लू का प्रकोप जारी रहेगा, इसका अनुमान जताया है मौसम विभाग ने। और I am D ने लू चलने की चेतावनी भी दी है आज, कल और परसों, यानी कि छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस तारीख के लिए भीषण गर्मी देखने को मिल रही है। और स्कूलों का समय भी हालांकि बदल दिया गया है गर्मी की वजह से। जो सुबह संचालन का समय है वो सात बजे से कर दिया गया है और दस, ग्यारह, बारह बजे तक की ही टाइमिंग रहेगी, उससे ज्यादा की टाइमिंग नहीं रहेगी, क्योंकि जल्दी धूप निकल जाती है और धूप की वजह से पारा लगातार सुबह से ही बढ़ना शुरू हो जाता है। बच्चों को ज्यादा तकलीफ ना हो और ऐसे में मौसम भी खराब होता है, बच्चों को कई बीमारियों का खतरा भी रहता है। इन सबको देखते हुए भी सख्त दिशा निर्देश जारी कर दिए गए हैं। यूपी में लगातार पारा बढ़ता जा रहा है और इसकी वजह से जो विद्युत विभाग है उसको भी काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, आम लोगों को भी काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। कहीं ना कहीं कोयले की कमी का संकट भी है, कोयले की जो कमी हो गई है उसकी वजह से भी कहीं कहीं शॉर्टेज हो रही है बिजली की। लेकिन अगर बात करी जाए यूपी की तो यूपी में चौबीस घंटे बिजली देने की बात कही गई है, लेकिन बढ़ती मांग की वजह से जितना ही ज्यादा उपयोग हो रहा है बिजली का, उसकी वजह से बिजली गुल हो जाती है। कहीं ना कहीं टेक्निकल फॉल्ट की वजह से भी बत्ती गुल हो रही है और बढ़ती गर्मी का यही प्रकोप है जिसकी वजह से आम लोगों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। तो यूपी में पारा लगातार चढ़ रहा है और ऐसा भी माना जा रहा है कि बच्चों की जो समर वेकेशन होते हैं वो इस बार जल्दी हो सकते हैं, क्योंकि जो गर्मी है, जो पारा है उसके चढ़ने का सिलसिला लगातार जारी है और नीचे आने की अभी कोई संभावना नहीं है। ना ही मौसम में किसी तरह के बदलाव की कोई चेतावनी जारी की गई है, पारा चढ़ने की बात ही करी गई है। जून जुलाई की गर्मी का सितम इस बार अप्रैल में देखने को मिल रहा है, अभी मई बाकी है, उसके बाद जून जुलाई की गर्मी कहाँ तक पहुंचती है ये तो वक्त ही बताएगा। लेकिन यूपी में लोग बेहाल होते नजर आ रहे हैं गर्मी से और जिस तरह से चिलचिलाती धूप होती है लोगों को काफी तकलीफों का सामना भी करना पड़ रहा है। अगर बात करी जाए यातायात की, जो बाहर सड़कों की, तो कहीं ना कहीं दिन में जैसे जैसे पारा चढ़ता है भीड़ कम हो जाती है, सन्नाटा देखने को मिलता है, बाजार भी सुनसान से नजर आते हैं। दिन में सिर्फ सुबह और शाम में ही चहल पहल देखने को मिलती है बाजारों में। तो गर्मी का प्रकोप है, कहीं ना कहीं इससे अर्थव्यवस्था पे भी असर पड़ रहा है, क्योंकि बाजारों में लोग कम निकल रहे हैं, जो व्यापारी हैं उनका भी काफी नुकसान हो रहा है। तो लगातार भीषण गर्मी का प्रकोप देखने को मिल रहा है।
और इस खबर पे हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए कानपुर से संवाददाता उपेंद्र जुड़ चुके हैं और रायबरेली से अजय जुड़ चुके हैं। उपेंद्र, गर्मी का कहर देखने को मिल रहा है, लोग काफी परेशान हो गए हैं, तो किस तरह से बाजारों का हाल देखने को मिलता है? क्या दिन में सन्नाटा देखने को मिल रहा है कानपुर में भी? उपेंद्र।
जी, आपको बताते चले कि जो कानपुर में जो है जो जो लगातार जो बिजली है, बिजली के संकट अधिकतर चला रहा है, क्योंकि ये कानपुर जो है इंडस्ट्रियल एरिया है और जो यहाँ पे जो फैक्ट्री एरिया है, यहाँ पे बिजली कटौती बहुत ज्यादा है। और इसके बाद जो भी फैक्ट्री मालिक हैं, जो फैक्ट्री के ऑनर है जो हैं, वो अपने जो डीजल से जनरेटर चलाते हैं। आजकल पेट्रोल डीजल के दाम इतने आगे बढ़ते चले जा रहे हैं कि उनका व्यापार जो है लगातार घाटे की तरफ बढ़ता चला जा रहा है।
जी, जिस तरह से बिजली गुल हो रही है और बच्चों की पढ़ाई पे भी असर हो रहा है, गर्मी प्रचंड है, अजय क्या कहेंगे, रायबरेली में इस वक्त कैसा माहौल देखने को मिल रहा है गर्मी से?
बिजली की बात करें तो आपको बता दें गर्मी जो लगातार बढ़ती जा रही है, कहीं ना कहीं ये एक आने वाले समय में बहुत ही घातक हो सकता है, क्योंकि जो मई जून में गर्मी पड़नी चाहिए वो अप्रैल में देखने को मिल रही है। इसको लेकर कहीं ना कहीं स्कूल में भी जो बच्चों को लेकर जो टाइमिंग था वो कहीं ना कहीं चेंज कर दिया गया है, सात से बारह कर दिया गया है।
जी,
पहले जो एक बजे दो बजे छुट्टी होती थी वो उसको हटा करके टाइमिंग चेंज की गई है। और बात की जाए गर्मी की तो जितनी भीषण गर्मी पड़ रही है, कहीं ना कहीं देखी जाए तो चौराहे पे जो लोग निकलते हैं कहीं ना कहीं डर उनके अंदर बैठा रहता है कि गाड़ियों से अगर निकलेंगे चार पहिया से कहीं ऐसा ना हो टायर गर्म हो जाए, फट जाए, उससे हादसा हो सकता है। कहीं ना कहीं इसको लेकर बहुत ही ज्यादा लोग प्रभावित हो रहे हैं।
जी उपेंद्र, अगर बात करिए कानपुर की इंडस्ट्रियल एरिया है, काफी नुकसान तो हो रहा है बत्ती गुल होने की वजह से, हम ये जानना चाहेंगे कि कितनी देर के लिए बत्ती गुल होती है?
कानपुर जो है आपको पता चला बत्ती जो है दिन में तीन से चार घंटा कटती है और जो नाइट शिफ्ट में जो फैक्ट्रियां चलती हैं यहाँ पे कानपुर में, उसमें भी खासा नुकसान दे रहा है, क्योंकि रात में बत्ती कट होती है। लगभग कानपुर देखा तो चौबीस घंटे में छह से सात घंटे बिजली कट रही है बराबर। और आपको पता चले जो ये बिजली जो है इससे नुकसान इतना पड़ रहा है कि एक तो गर्मी का इतना टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है और आज अभी जो प्रेजेंट टाइम में खड़ा हूँ यहाँ पे छियालीस डिग्री सेल्सियस कानपुर का टेम्परेचर है। और इससे लगता है जो जो स्कूली बच्चे हैं उनको जो जिला प्रशासन ने दस से बारह का टाइम दिया था, वो टाइम होने के बावजूद भी जो है जो उसके बावजूद इतनी गर्मी पड़ रही है कि बच्चे जो है ज्यादातर बच्चे जो है डायरिया, हैजा ऐसी बीमारियों से पीड़ित होते जा रहे हैं।
जी, अगर बात करें जब सरकार की, तो सरकार ने कितने घंटे बिजली मुहैया कराने की बात कही और विद्युत विभाग द्वारा कितने घंटे बिजली दी जा रही है? उपेंद्र।
सर आपको बताते चले सरकार ने तो, तो जो है चौबीस घंटे की पूरी बात की थी, उसके बाद कोई फॉल्ट अगर होती है तो वो फॉल्ट के बाद कट होती है। और रही अब रही Uttar Pradesh power power corporation की केसा विभाग की बात हुई तो उसको विभाग जो है उसमें तो जो यूजर चार्ज होता है, जो कंज्यूमर उपभोक्ता होता है, वो उपभोक्ता हर महीने का यूजर चार्ज दे रहा है, सर्विस चार्ज देता है, उसके बावजूद भी जो है इनको जो केसा विभाग से किसी प्रकार से लोगों को, को जो है लाभ नहीं मिल रहा है। जो सुख सुविधाएं मिलनी चाहिए सुख सुविधाएं बिल्कुल नहीं मिल रही है।
अजय, रायबरेली में शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों में कितने कितने घंटे बिजली कट रही है?
आपको बता दें कि जो है जो ग्रामीण क्षेत्रों में अठारह घंटे और शहरी क्षेत्र में चौबीस घंटे की लाइट मिल रही थी, उससे अभी बात की जाए तो कम से कम चार चार घंटे लाइट मिल रही है। और जो कटौती हो रही है लगातार कटौती, इससे कहीं ना कहीं बहुत बड़ी लापरवाही बिजली विभाग की कही जा रही है।
हाँ चल रहा है।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता उपेंद्र जुड़े थे कानपुर से और अजय जुड़े थे रायबरेली से। तो पारा लगातार चढ़ रहा है ग्रामीण क्षेत्रों के लिए, शहरी क्षेत्रों के लिए अलग अलग समय निर्धारित किया गया है बिजली कटौती का, पूर्ण बिजली देने का, लेकिन उन उस आधार पर कहीं ना कहीं लोगों को दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि सरकार की तरफ से जितनी बात कही गई थी उतना विद्युत विभाग की तरफ से बिजली उन्हें नहीं मिल पा रही है, कटौती मानकों से ज्यादा की जा रही है। तो आदेशों से ज्यादा बिजली कटौती की जा रही है और कहीं ना कहीं टेक्निकल इश्यूज की वजह से भी बिजली गायब रहती है, जिसकी वजह से अगर बात करें लोगों के कामकाज पे भी असर पड़ रहा है, उद्योगों पे भी असर पड़ रहा है। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime tv.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime tv, सच साहस सरोकार।